नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the study 2.5 में। दोस्तों, हम लोग ई-दृष्टि के करंट अफेयर्स को कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसमें हम लोग राष्ट्रीय परिदृश्य के टॉपिक को लिए हैं। इसके पिछले वाले वीडियो में इसके कुछ प्रश्नों को हम लोग कवर कर चुके हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग उसी के आगे इसे कंटिन्यू करेंगे। जो लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, आप सभी वहां से देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग बिना देर किए हुए इसे कंटिन्यू करते हैं। आइए सीधे प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। चलिए प्रश्न देखते हैं। 16 से 17 अक्टूबर 2022 के मध्य कोयला मंत्रालय के संरक्षण में वर्ल्ड माइनिंग कांग्रेस की भारतीय राष्ट्रीय समिति द्वारा कहां पर पहली बार राष्ट्रीय कोयला सम्मेलन और प्रदर्शनी 2022 का आयोजन किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया है। इसका मुख्य विषय भारतीय कोयला क्षेत्र आत्मनिर्भर भारत के लिए सतत खनन है। अगला है 10 से 14 अक्टूबर 2022 के मध्य दूसरा संयुक्त राष्ट्र भू भू स्थानिक सूचना कांग्रेस 2022 कहाँ आयोजित की गई? तो यह हैदराबाद में आयोजित की गई है। इसका थीम है ग्लोबल विलेज को भू सक्षम बनाना, कोई भी पीछे न रहे। 7 अक्टूबर 2022 को केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर eastern and north eastern cooperative dairy conclave 2022 का उद्घाटन किया था? तो यह गंगटोक में किया था, सिक्किम के गंगटोक में। अग्निपथ योजना के तहत कुल वार्षिक पैकेज कितना है? तो प्रथम वर्ष का पैकेज लगभग चार दशमलव छः सात लाख रुपए, वहीं चौथे वर्ष में लगभग छः दशमलव नौ दो लाख रुपए बढ़ोतरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 17 से 20 अक्टूबर 2022 के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी सभा कहाँ आयोजित की गई? तो नई दिल्ली में आयोजित की गई है। 30 सितंबर से 2 अक्टूबर 2022 के मध्य पर्यटन मंत्रालय द्वारा कहाँ पर पर्यटन पर्व 2022 का आयोजन किया गया? तो यह छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय मुंबई में। 1 अक्टूबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के परिणामों की घोषणा की। इसमें किस शहर को लगातार छठे वर्ष भारत का सबसे स्वच्छ शहर और देश का पहला 7 स्टार कचरा मुक्त शहर घोषित किया गया है? तो यह इंदौर को किया गया है। वहीं इसमें दूसरे स्थान पे सूरत है और तीसरे पे नवी मुंबई, चौथे पे विशाखापट्टनम और पांचवें पे विजयवाड़ा है। इसमें उत्तर प्रदेश की बात किया जाए तो एक से दस लाख से अधिक आबादी में उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद बारहवें स्थान पे, मेरठ पंद्रहवें, प्रयागराज सोलहवें और लखनऊ सत्रहवें स्थान पे है। एक से दस लाख तक की आबादी पर शीर्ष पाँच स्वच्छ शहर की बात किया जाए तो इसमें तिरुपति है पहले स्थान पे, दूसरे पे मैसूर है, तीसरे पे नई दिल्ली और चौथे पे अंबिकापुर, पांचवें पे नोएडा है। वहीं अंतिम स्थान पे ईटानगर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, 20 सितंबर 2022 को किसने केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में चमड़ा क्षेत्र में कौशल विकास के लिए स्केल ऐप लॉन्च किया है? तो यह केंद्रीय शिक्षा और कोयला विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। 22 सितंबर 2022 को रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया द्वारा जारी नमूना पंजीकरण प्रणाली सांख्यिकी रिपोर्ट 2020 के अनुसार कुल प्रजनन दर क्या है? तो इसका कुल प्रजनन दर दो प्रतिशत है। वहीं 2019 में यह दो दशमलव एक प्रतिशत था, जो घटकर 2020 में दो प्रतिशत पर आ गया है। नेक्स्ट देखते हैं, 14 से 16 सितंबर 2022 के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आंगन 2022 अर्थात augmenting nature by green affordable new habitat का दूसरा संस्करण नई दिल्ली में आयोजित हुआ। इसका मुख्य विषय क्या था? तो इसका मुख्य विषय इमारतों में शून्य कार्बन परिवर्तन था। तो ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आंगन 2022 का दूसरा संस्करण नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। ठीक है, इसका मुख्य विषय है इमारतों में शून्य कार्बन परिवर्तन है। 17 सितंबर 2022 को किसने राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति का शुभारंभ किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। 15 सितंबर 2022 को किसने पहली, पहली से पांचवीं कक्षा के छात्रों के लिए रामकृष्ण मिशन के जागृत कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। 10 सितंबर 2022 को जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार राष्ट्रीय समुद्री धरोहर परिषद का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो यह लोथल गुजरात में किया जा रहा है। सितंबर 2022 में कौन सी लघु फिल्म ऑस्कर पुरस्कार 2023 की लघु फिल्म श्रेणी में भारतीय प्रविष्टि के रूप में शामिल हुआ? तो यह असमिया लघु फिल्म मूर घुरार दुरंतो गोटी को शामिल हुआ है। इसके निर्देशक महर्षि तुहीन कश्यप हैं। अगला देखते हैं, आठ सितंबर, आठ से दस सितंबर 2022 के मध्य तेईसवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा एक्सपो 2022 कहाँ संपन्न हुआ? तो यह भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन द्वारा प्रगति मैदान नई दिल्ली में। 9 सितंबर 2022 को किसने प्रधानमंत्री तपेदिक मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की है? तो यह वर्चुअल माध्यम से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुरू की है। इसका उद्देश्य है दो हज़ार बाईस, माफ करिएगा, 2025 तक देश से तपेदिक अर्थात टीबी उन्मूलन। इस अवसर पर राष्ट्रपति ने निक्षय मित्र पोर्टल का शुभारंभ किया। यह पोर्टल तपेदिक का उपचार करा रहे लोगों की विभिन्न प्रकार की सहायता करने का एक मंच प्रदान करता है। नेक्स्ट देखते हैं, सितंबर 2022 में भारत ने किस देश के साथ 26 देशों के लिए काउंटर रैनसमवेयर से बचाव के उपायों पर साइबर सुरक्षा अभ्यास किया है? तो ब्रिटेन के साथ किया है। 8 सितंबर 2022 को किसने राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक के मार्ग कर्तव्य पथ का उद्घाटन किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। हाल ही में नई दिल्ली नगर परिषद नगर पालिका परिषद ने आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय के एक प्रस्ताव को पारित कर राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया था। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने इंडिया गेट पर स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का अनावरण किया था। नेक्स्ट है, 5 से 8 सितंबर 2022 के मध्य किस देश की प्रधानमंत्री भारत की राजकीय यात्रा पर रहीं? तो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सितंबर 2022 में केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा यूएसए स्टार्टअप सेतु कार्यक्रम का शुभारंभ किया? तो सैन फ्रांसिस्को यूएसए में। सेतु भारत के यह सेतु भारत के स्टार्टअप को यूएसए के निवेशकों और स्टार्टअप इकोसिस्टम के अग्रणी लोगों से जोड़ेगा और साथ ही यह वित्त बाजार तक पहुंच और व्यावसायिक व्यवसायीकरण सहित विभिन्न क्षेत्रों स्टार्टअप्स को संरक्षण और सहायता प्रदान करेगा। नेक्स्ट देखते हैं, 5 सितंबर 2022 को किसके द्वारा इंजीनियरिंग विज्ञान और प्रौद्योगिकी में महिला नई आई स्टेम पहल का शुभारंभ किया है? तो भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय द्वारा। तो किसके द्वारा इंजीनियरिंग विज्ञान और प्रौद्योगिकी में महिलाएं नई आई स्टेम पहल का शुभारंभ किया? तो भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय द्वारा किया गया। 2 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर देश के पहले स्वदेशी विमानवाहक पोत आईएनएस विक्रांत को राष्ट्र की सेवा में समर्पित किया है? तो कोच्चि शिपयार्ड लिमिटेड कोच्चि में। नेक्स्ट देखते हैं, 28 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री जन धन योजना वित्तीय समावेशन के राष्ट्रीय मिशन ने अपने सफल कार्यान्वयन के कितने वर्ष पूरे किए? तो 8 वर्ष पूरे किए हैं। 10 अगस्त 2022 तक पीएमजेडीवाई अर्थात प्रधानमंत्री जन धन योजना खाते छियालीस दशमलव दो छः करोड़ हो गए। वित्त मंत्रालय के अनुसार छप्पन प्रतिशत जनधन खाता धारक महिलाएं हैं, वहीं सड़सठ प्रतिशत जनधन खाते ग्रामीण और अर्ध सरकार शहरी क्षेत्रों में हैं। इस योजना की शुरुआत 28 अगस्त 2014 को हुई थी। नेक्स्ट है, 26 अगस्त 2022 को राष्ट्रीय कैंसर ग्रिड ने डिजिटल प्रौद्योगिकी का उपयोग करके कैंसर देखभाल में सुधार के लिए डिजिटल ऑन्कोलॉजी के लिए नए केंद्र की स्थापना कहाँ की? तो मुंबई में की है। अगस्त 2022 में कहाँ पर राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान का अठारहवां परिसर शुरू किया गया? तो यह दमन में किया गया है। 25 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से स्टार्ट इंडिया हैकाथन 2020 के ग्रैंड फिनाले को संबोधित किया। इसकी शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो वर्ष 2017 में। 24 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर होमी भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान राष्ट्र को समर्पित किया? तो साहिबजादा अजीत सिंह नगर, मोहाली, पंजाब में।
तेईस अगस्त 2022 को हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने कहां पर गोबर से संपीड़ित अपने पहले बायोगैस परियोजना को शुरू किया है? तो यह राजस्थान के सांचौर से। 21 अगस्त 2022 को केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा भारत की पहली स्वदेशी हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस का शुभारंभ किया? तो पुणे में किया है, महाराष्ट्र के पुणे में। केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भारत की पहली स्वदेशी hydrogen fuel cell fuel cell bus का शुभारंभ किया है। 20 अगस्त 2022 को कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय ने जनजातीय युवाओं में कौशल विकास और उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए कहाँ पर ग्रामीण उद्यमी परियोजना के दूसरे चरण का शुभारंभ किया है? तो रांची में किया है। अगस्त 2022 में नीति आयोग ने किस जिले को सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है? तो हरिद्वार को किया है। अगस्त 2016 अगस्त 2022 को केंद्रीय केंद्रीय मंत्री वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहाँ पर पब्लिक सिस्टम लैब का उद्घाटन किया? तो आईआईटी दिल्ली में किया है। नेक्स्ट है तेरह अगस्त 2022 को केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा केंद्रीय सिद्ध अनुसंधान परिषद के मुख्यालय के नए कार्य कार्यालय भवन का उद्घाटन किया? तो चेन्नई में किया है। 10 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर टू जी एथेनॉल संयंत्र राष्ट्र को समर्पित किया? तो पानीपत हरियाणा से। 8 अगस्त 2022 को किसके द्वारा हिम ड्रोन एथान कार्यक्रम शुरू किया गया? तो यह भारतीय सेना द्वारा भारतीय ड्रोन संघ के सहयोग से। उनतीस जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र अथॉरिटी के मुख्यालय भवन का शिलान्यास किया? तो यह गांधीनगर से। 21 जुलाई 2022 को नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक 2021 बड़े राज्यों की श्रेणी में किस राज्य को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो कर्नाटक को प्राप्त हुआ है। वहीं दूसरे स्थान पे, माफ करिएगा, वहीं उत्तर पूर्वी एवं पहाड़ी राज्यों में मणिपुर शीर्ष पर है और केंद्र शासित प्रदेश एवं शहरी राज्यों में चंडीगढ़ शीर्ष पर है। तो नीति आयोग द्वारा जारी भारत नवाचार सूचकांक 2021 में बड़े राज्यों की श्रेणी में कर्नाटक शीर्ष स्थान पर है, इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं 15 जुलाई 2022 को राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रैंकिंग रूपरेखा के इंडिया रैंकिंग्स 2022 जारी की गई। इसके अनुसार सभी क्षेत्रों की संयुक्त रैंकिंग में शीर्ष तीन संस्थान कौन से हैं? तो इसमें पहले स्थान पे आईआईटी मद्रास है, दूसरे पे भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु है और तीसरे स्थान पे आईआईटी बॉम्बे है। वहीं पे विश्वविद्यालय की श्रेणी में शीर्ष स्थान पे भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु है और कॉलेज के क्षेत्र में मिरांडा हाउस दिल्ली है। और शोध की बात किया जाए तो शोध में शीर्ष स्थान पे भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु है, इंजीनियरिंग में आईआईटी मद्रास है और प्रबंधन के क्षेत्र में आईआईएम अहमदाबाद है।
नेक्स्ट है, 3 जुलाई 2022 को किसने PLCC Femina Miss India World 2022 का खिताब जीता? तो यह कर्नाटक की सीनी सेट्टी ने। वहीं प्रथम उपविजेता रूबल शेखवा राजस्थान की थी और द्वितीय उपविजेता सिनाता चौहान उत्तर प्रदेश की थी। तो फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? तो कर्नाटक की सीनी सेट्टी ने जीता है। नेक्स्ट है, 2 जुलाई 2022 को भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष होने के क्रम में भारतीय सेना और वायुसेना ने कहाँ से कहाँ तक एक अनोखा साइकिलिंग अभियान का शुभारंभ किया? तो यह दिल्ली से द्रास स्थित कारगिल युद्ध स्मारक तक। यह अभियान 26 जुलाई 2022 तक चला और साइकिल दल ने 24 दिनों में 1600 किलोमीटर का सफर तय किया था। जून 2022 में किस मंत्रालय द्वारा नशीले पदार्थ की तस्करी के विरुद्ध एक माह का अखिल भारतीय अभियान ऑपरेशन नार्कोस चलाया गया? तो रेल मंत्रालय के द्वारा। इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान दीजिएगा। एक माह के, ध्यान दीजिएगा, नशीले पदार्थ की तस्करी के लिए एक माह का अखिल भारतीय अभियान ऑपरेशन नार्कोस, ध्यान दीजिएगा ऑपरेशन नार्कोस किससे संबंधित है? तो नशीले पदार्थों की तस्करी के लिए है। और यह, यह किसके द्वारा चलाया गया था? तो यह रेलवे मंत्रालय के द्वारा चलाया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, 2 जुलाई 2022 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहाँ स्थित भारत डाय-, डायनामिक्स लिमिटेड के एक विनिर्माण सुविधा केंद्र को राष्ट्र को समर्पित किया है? तो यह भानूर तेलंगाना में। 1 जुलाई 2022 को भारतीय फार्माकोपिया आयोग सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह विज्ञान भवन नई दिल्ली में। इस सम्मेलन की थीम भविष्य के लिए औषधि गुणवत्ता पर व्याख्यान। 29 जून 2022 को कहाँ से डीआरडीओ द्वारा अभ्यास high speed expand expendable aerial target का सफल उड़ान परीक्षण किया गया? तो यह एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर उड़ीसा से किया गया। 30 जून 2022 को वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा वर्ष 2020 के लिए व्यापार सुधार कार्य योजना के कार्यान्वयन के आधार पर राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों के मूल्यांकन की घोषणा की गई। इसमें उपलब्धि हासिल करने वाले राज्य में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो आंध्र प्रदेश को। आंध्र प्रदेश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। वहीं दूसरे स्थान पे गुजरात है, तीसरे पे हरियाणा और चौथे पे कर्नाटक है। वहीं लक्ष्य हासिल करने वाले में शीर्ष चार राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में हिमाचल प्रदेश प्रदेश पहले पे, मध्य प्रदेश दूसरे पे, महाराष्ट्र तीसरे और चौथे पे ओडिशा है। वहीं आकांक्षी श्रेणी में शीर्ष चार राज्यों की बात किया जाए तो असम पहले पे है, दूसरे पे छत्तीसगढ़, तीसरे पे गोवा और चौथे पे झारखंड है। व्यापार इकोसिस्टम श्रेणी में शीर्ष चार राज्यों में अंडमान निकोबार द्वीप समूह पहले पे है, अंडमान निकोबार पहले पे है, बिहार दूसरे पे है, चांदी चंडीगढ़ दूसरे पे और दमन दीव चौथे स्थान पे है।
हाल ही में एकल उपयोगिता वाली प्लास्टिक वस्तुओं पर प्रतिबंध कब से लगा? तो 1 जुलाई 2022 से। 5 जुलाई 2022 को एनएफएसए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक 2022 का पहला संस्करण जारी किया गया। इसके तहत सामान्य श्रेणी के तीन वर्ष तीन शीर्ष राज्य एवं केंद्रशासित प्रदेश कौन से हैं? तो इसमें शीर्ष पर उड़ीसा है, दूसरे पे उत्तर प्रदेश और तीसरे पे आंध्र प्रदेश है। ध्यान दीजिएगा, एनएफएसए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक 2022 का पहला संस्करण जारी किया गया। इसके सामान्य श्रेणी के तीन शीर्ष राज्यों में उड़ीसा पहले पे, दूसरे पे उत्तर प्रदेश, तीसरे पे आंध्र प्रदेश है। अगला है 4 जुलाई 2022 को वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा राज्य स्टार्टअप रैंकिंग का तीसरा संस्करण जारी किया गया। इसके अनुसार श्रेणी ए के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन से हैं? तो गुजरात और कर्नाटक हैं। श्रेणी ए में प्रदर्शन करने वाले में शीर्ष प्रदर्शन करने वाला राज्य केरल, महाराष्ट्र, उड़ीसा और तेलंगाना है। वहीं लीडर्स में असम, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश है। आकांक्षी लीडर्स में छत्तीसगढ़, दिल्ली, मध्य प्रदेश और राजस्थान है। उभरती स्टार्टअप इको प्रणाली में आंध्र प्रदेश एवं बिहार है। ठीक है, 28 जून 2022 को वन हेल्थ को प्रायोगिक तौर पर कहाँ शुरू किया गया? तो बेंगलुरु, कर्नाटक के बेंगलुरु में वन हेल्थ को प्रायोगिकता तौर पर शुरू किया गया है। वन हेल्थ क्या है? तो वन हेल्थ पशुओं और मनुष्यों और पर्यावरण संबंधी स्वास्थ्य की चुनौतियों का मुकाबला करने हेतु हितधारकों को एक मंच पर लाने की एक पहल है। 27 जून 2022 को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहाँ पर हनी टेस्टिंग लैब, लैब का शुभारंभ किया? तो नागालैंड में। 27 जून 2022 को किस मंत्रालय द्वारा वर्ष 2018-19 और वर्ष 2019-20 के लिए जिला निष्पादन ग्रेडिंग सूचकांक पर पहली रिपोर्ट जारी की गई? तो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। यह रिपोर्ट व्यापक विश्लेषण के लिए एक इंडेक्स बनाकर जिला स्तर पर स्कूल शिक्षा प्रणाली के निष्पादन का आकलन करता है। शीर्ष पाँच अचीवर्स में पंजाब, चंडीगढ़, तमिलनाडु, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह तथा केरल शामिल हैं। नेक्स्ट है, जून 2022 को डीआरडीओ और भारतीय सेना ने कहाँ से कब कहाँ से कम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली वर्टिकल लॉन्च मिसाइल का सफल उड़ान परीक्षण किया है? तो यह एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर उड़ीसा से। जून 2022 तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किन दो देशों के तौर पर दौरे पर रहे हैं? तो जर्मनी और संयुक्त अरब अमीरात के। ध्यान दीजिएगा, 26 से 28 जून 2022 तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जर्मनी और संयुक्त अरब अमीरात के इन दो देशों के दौरे पर रहे। 21 जून 2022 को कहाँ से रामायण सर्किट पर चलने वाली भारत गौरव पर्यटक रेलगाड़ी को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया? तो दिल्ली के सफदरजंग रेलवे स्टेशन से।
यह भारत और नेपाल को जोड़ने वाली पहली पर्यटन रेलगाड़ी है। रामायण सर्किट पर चलने वाली ट्रेन की पहली यात्रा के दौरान अयोध्या, नंदीग्राम, सीतामढ़ी, वाराणसी, प्रयागराज, चित्रकूट, पंचवटी, हम्पी, रामेश्वरम और भद्राचलम जैसे अन्य लोकप्रिय स्थानों के अलावा पहली बार जनकपुर रेलवे, जनकपुर जो नेपाल में स्थित है, में धार्मिक स्थल को भी कवर किया जाएगा। नेक्स्ट है जून 2022 में इंडियन ऑयल तथा पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय ने किस नाम से एक स्वदेशी सोलर कुकटॉप विकसित किया है? तो सूर्य नूतन के नाम से। 19 जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर एकीकृत ट्रांजिट कॉरिडोर परियोजना का मुख्य सुरंग और पाँच अंडरपास राष्ट्र को समर्पित किए? तो प्रगति मैदान नई दिल्ली में। 15 जून 2022 को कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी टू का कहाँ से सफल परीक्षण किया गया? तो एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर ओडिशा से। 14 जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर जगत गुरु श्री संत तुकाराम महाराज शिला मंदिर का उद्घाटन किया? तो देहू पुणे महाराष्ट्र में किया है। जून 2022 को थीम आधारित भारत गौरव ट्रेन की पहली सेवा किन शहरों के मध्य शुरू की गई? तो यह कोयम्बटूर उत्तर तमिलनाडु से साईनगर शिरडी महाराष्ट्र के मध्य शुरू की गई है। 10 जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र इन स्पेस के मुख्यालय का उद्घाटन किया? तो यह बोपल अहमदाबाद गुजरात में किया है। 7 जून 2022 को किसने राष्ट्रीय वायु खेल नीति 2022 की शुरुआत की? तो नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने। नेक्स्ट है 7 जून 2022 को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने भारतीय खाद्य संरक्षा और एवं मानक प्राधिकरण के चौथे राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक को जारी किया। इसमें बड़े राज्यों में किस राज्य को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो तमिलनाडु को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। वहीं इस सूचकांक में बड़े राज्यों में शीर्ष पर तमिलनाडु है तो दूसरे स्थान पर गुजरात है, तीसरे पे महाराष्ट्र है। वहीं छोटे राज्यों में शीर्ष स्थान पे गोवा है, दूसरे पे मणिपुर, तीसरे पे सिक्किम है। केंद्र शासित प्रदेशों की बात किया जाए तो केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष स्थान पे जम्मू कश्मीर है, वहीं दूसरे पे दिल्ली और तीसरे पे चंडीगढ़ है। ध्यान दीजिएगा, इसकी शुरुआत खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण के चौथे राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक की शुरुआत 2018-19 से हुई थी और इसमें पांच मानकों पर राज्यों के प्रदर्शन को मापा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं 7 जून 2022 को केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया? तो नई दिल्ली में किया है। इंपॉर्टेंट ध्यान दीजिएगा, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह के द्वारा राष्ट्रीय जनजाति अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया है। 31 मई 2022 को सार्वजनिक क्षेत्र के किस उपक्रम ने जैव विविधता के संरक्षण और उद्धार के लिए नवीनीकृत जैव विविधता नीति 2022 जारी की? तो एनटीपीसी लिमिटेड ने जारी की है। 30 मई 2022 को अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर परम अनंत को कहाँ पर कमीशन किया गया? तो आईआईटी गांधीनगर में। ध्यान दीजिएगा, अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर परम अनंत को आईआईटी गांधीनगर में कमीशन किया गया है। नेक्स्ट है, 29 मई से 4 जून 2022 के मध्य मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का सत्रहवां संस्करण मुंबई में आयोजित हुआ। इस वर्ष किस देश को फिल्म महोत्सव का फोकस देश चुना गया? तो बांग्लादेश में चुना गया है। तो ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का सत्रहवां संस्करण मुंबई में आयोजित किया गया और इस वर्ष फोकस देश के रूप में बांग्लादेश को चुना गया है। 29 मई 2022 को केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहां पर 632 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले ओलंपिक स्तरीय सपोर्ट कॉम्प्लेक्स की शिलान्यास किया है? तो अहमदाबाद में किया है। 28 मई 2022 को मुंबई नेवल डॉकयार्ड में आयोजित एक समारोह में भारतीय नौसेना के पोत आईएनएस गोमती को 34 वर्षों की सेवा के बाद कार्यमुक्त किया गया। इसे कब कमीशन किया गया था? तो वर्ष 1988 में किया गया था। 28 मई 2022 को केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहां पर उत्तर भारत के पहले बायोटेक पार्क का उद्घाटन किया? तो जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले के खट्टी में किया है। 28 मई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इफ्को की किस इकाई में विश्व के पहले नैनो यूरिया तरल संयंत्र का लोकार्पण किया? तो यह गुजरात के गांधीनगर में स्थित कलोल इकाई में। 27 मई 2022 को किस मंत्रालय द्वारा Indian business portal e commerce market place launch किया गया? तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। 26 मई 2022 को दिल्ली कस्टम्स ने कहां पर परियोजना निगाह का शुभारंभ किया? तो आईसीडी गढ़ी हरसरू गुरुग्राम में। इस परियोजना को परियोजना निगाह आईसीडी कंटेनर ट्रेनिंग माप मापांक का उपयोग करके कंटेनर को ट्रैक करने की एक पहल है जो आईसीसी के भीतर कंटेनर की आवाजाही को बेहतर दृश्यता में सहयोग करेगा। 24 मई 2022 को ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की सातवीं बैठक 2022 चीन द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से की गई।
इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो केंद्रीय संस्कृति और विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने। इसका मुख्य विषय ब्रिक्स के बीच समावेश और आपस में ज्ञान का साझा करने वाली संस्कृति साझेदारी स्थापित करना है। बैठक के अंत में ब्रिक्स राज्यों की सरकारों के बीच संस्कृति के क्षेत्र में सहयोग वर्ष 2022 से 26 के बीच समझौते के कार्यान्वयन के लिए कार्य योजना पर सहमति हुई और सभी ब्रिक्स राष्ट्रों के संस्कृति मंत्रियों द्वारा हस्ताक्षर किए गए। नेक्स्ट है, 23 मई 2022 को इंडियन गैस एक्सचेंज पर घरेलू गैस का व्यापार करने वाली कौन भारत की पहली खोज एवं उत्पादक कंपनी बनी? तो यह oil and natural gas corporation limited अर्थात ONGC बनी है। 20 मई 2022 को नवीकरणीय के माध्यम से हरित भारत पर कार्यशाला का आयोजन कहाँ किया गया? तो पूरे महाराष्ट्र में किया गया है। 22 मई 2022 को किस प्रसिद्ध समाज सुधारक की 250वीं जयंती के उपलक्ष्य में वर्ष भर चलने वाले उत्सव का उद्घाटन कोलकाता में किया गया? तो राजा राम मोहन राय की। 21 मई 2022 को केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री स्वतंत्र प्रभार डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बायोटेक शोधकर्ताओं के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो यह जैविक अनुसंधान नियामक अनुसंधान पोर्टल अनुमोदन पोर्टल लॉन्च किया गया है। 21 मई 2022 को युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय द्वारा पश्चिम बंगाल के किस जिले में भारतीय खेल प्राधिकरण के राष्ट्रीय उत्कृष्ट केंद्र की उत्कृष्टता केंद्र की आधारशिला रखी गई? तो कूच बिहार में रखी गई है। 20 मई 2022 को वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत ने कितने अरब डॉलर का सबसे अधिक वार्षिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अर्थात एफडीआई हासिल किया? तो तिरासी दशमलव पाँच सात अरब अमेरिकी डॉलर। वहीं वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान भारत में निवेश करने वाले शीर्ष तीन निवेशक देश कौन से हैं? तो इसमें सिंगापुर पर शीर्ष पर है, वहीं दूसरे स्थान पे अमेरिका और तीसरे पे भारत है। ध्यान दीजिएगा, भारत में निवेश करने वाले शीर्ष देश कौन सा है? तो सिंगापुर है, इसे ध्यान दीजिएगा, कई बार प्रश्न ये पूछा जाता है। वहीं दूसरे स्थान पे अमेरिका है, तीसरे पे मॉरिशस है। वहीं इस दौरान सबसे ज़्यादा विदेशी निवेश आकर्षित करने वाले क्षेत्र कौन से हैं? तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर है। वहीं दूसरे स्थान पे सेवा और तीसरे स्थान पे ऑटोमोबाइल्स हैं। सबसे ज़्यादा एफडीआई आकर्षित करने वाले राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश में कौन सा है? तो कर्नाटक शीर्ष पर है, वहीं दूसरे पे दिल्ली और तीसरे पे महाराष्ट्र है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि भारत में सबसे ज़्यादा एफडीआई आकर्षित करने वाला राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो आप सभी का उत्तर होगा कर्नाटक, ठीक है। वहीं दूसरे स्थान की बात किया जाएगा तो दिल्ली हो जाएगा और तीसरे पे महाराष्ट्र होगा। नेक्स्ट है, 26 मई 2022 को केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री ने कहाँ पर देश के पहले लेवेंडर महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया? तो यह भादेरवाह जम्मू कश्मीर में किया है।
18 मई 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति 2018 में संशोधन को मंजूरी दी। इसके अनुसार पेट्रोल में 20 प्रतिशत एथेनॉल के मिश्रण के लक्ष्य को वर्ष 2030 से पहले किस वर्ष में ही प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया? तो वर्ष 2025-26 में। अगला देखते हैं, 18 मई 2022 को किस संस्थान द्वारा भारत में असमानता की स्थिति पर रिपोर्ट जारी की गई? तो यह प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के द्वारा। ध्यान दीजिएगा, भारत में असमानता की स्थिति पर रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद जारी करता है। नेक्स्ट है, मई 2022 को केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में भारतीय कपास परिषद का गठन किया? तो प्रसिद्ध कपास व्यापारी सुरेश भाई कोटक के अध्यक्षता में किया गया है। 17 मई 2022 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड मुंबई में किन दो स्वदेशी फ्रंटलाइन युद्धपोत का जलावतरण किया? तो यह आईएनएस सूरत और आईएनएस उदयगिरी का किया है। वहीं आईएनएस सूरत पी फिफ्टीन बी श्रेणी का चौथा निर्देशक मिसाइल विध्वंसक है, जबकि आईएनएस उदयगिरी पी सेवनटीन ए श्रेणी का दूसरा स्टील्थ फ्रिगेट है। दोनों युद्धपोतों को नौसेना डिजाइन निदेशालय द्वारा डिजाइन किया गया और एमडीएल मुंबई में निर्मित किया गया है। नेक्स्ट है, 16 मई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर कहाँ की आधार आधिकारिक यात्रा की थी? तो लुम्बिनी की। लुम्बिनी नेपाल में है, जहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर आधिकारिक यात्रा की। उनकी यह नेपाल की पांचवी और लुम्बिनी की पहली यात्रा थी। इस दौरान उन्होंने वहां नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा के साथ नई दिल्ली के अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिषद परिसंघ से संबंधित लुम्बिनी स्थित एक भूखंड पर भारत अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध संस्कृति एवं विरासत केंद्र के निर्माण हेतु शिलान्यास समारोह में भाग लिया था। अगला देखते हैं, 14 मई 2022 को किस विभाग ने गति शक्ति संचार पोर्टल का शुभारंभ किया? तो यह दूरसंचार विभाग ने। 13 मई 2022 को किस संस्था ने मुक्त एवं सार्वजनिक उपयोग के लिए राष्ट्रीय डाटा एवं एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? तो नीति आयोग ने लॉन्च किया है। 5 मई 2022 को युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय ने नई राष्ट्रीय युवा नीति का मसौदा पब्लिक डोमेन में जारी किया। इसमें युवा विकास के लिए कितने वर्षीय विजन की परिकल्पना की गई है? तो 10 वर्षीय की गई है। 2 से 4 मई 2022 के मध्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किन तीन देशों की आधिकारिक यात्रा पर रहे? तो यह जर्मनी, डेनमार्क और फ्रांस के। 21 मई 2022 को माफ़ करिएगा, 21 से 22 अप्रैल 2022 के मध्य किस देश के प्रधानमंत्री ने भारत की आधिकारिक यात्रा पर की यात्रा की है? तो यह यूनाइटेड किंगडम के तत्कालीन प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने। 18 से 20 अप्रैल 2022 के मध्य स्मार्ट सिटी स्मार्ट शहरीकरण सम्मेलन 2020 कहाँ आयोजित हुई? तो यह सूरत गुजरात में। इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता 2020 के विजेताओं को सम्मानित किया गया, जिसमें सूरत और इंदौर को सर्वश्रेष्ठ शहर का तथा उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है। तो दोस्तों, इसी प्रश्न के साथ हम लोग राष्ट्रीय परिदृश्य के सभी प्रश्नों को कंप्लीट कर लिए हैं। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अंतर्राष्ट्रीय, उसमें हम लोग अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य के टॉपिक को लेंगे। आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और साथ ही में आप सभी को यदि यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही में किसी, अपने किसी एक दोस्तों को इस चैनल से जोड़ने का प्रयास करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।